हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तो माई चैनल स्टेडी विट फ्रेया आजर मुख पढ़ने वाले हैं नेच्रल रिसोर्सेज लैंड वाटर फ्रेंट्स यह हमारा पार्ट वन होने वाला है चैप्टर टू एसस्टी का फ्रेंट्स इस पार्ट में हमार आप लोगों को किक दा करेक् आज की इस वीडियो को स्टाइट करते हैं जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं हमारा जो फर्स्ट कुश्चन है वह है विच टाइप अफ इरोजिन लेट्स तो डिजर्टिफिकेशन तो सॉइल इरोजिन है जिसकी वजह से डिजर्टिफिकेशन होता है नेक्स देखते ह है विच वन ओफ फॉलोइंग इस सुटेवल फॉर रिस्टोरिंग और सॉइल फर्टिलिटी तो कॉंट्रोल पॉलिंग इस आंसर करेक्ट आंसर ऑफ सेकंड कोश्चिन आप लोगा लिजिए जो कि हमारा आंसर है सेकंड कोश्चिन का इस कोश्चिन में बोला गया है विच रिस्टोरिंग हो सकती है तो कॉंट्रो प्लॉइंग की वज़े से वह वापस सॉइल फर्टाइल हो सकती है फ्रेंट्स नेक्स थार्ट कोशिन देखते हैं थार्ट कोशिन है हमारा विच आफ दे फॉलोइंग इस नाट आफ फेवर ऑफ मल्टी परपस रिवर वैली नहeteèces के लिए नहीं है लाग स्केल डीश्याश्मेंट ओफ पीपल यह हमारा नहीं है आफ में मल्टी परपर रिवर वैली प्रोजेक्ट मेंतों इसलिए इसलिए नंबर है वह हो हमारा पार्टाइंसर में सामयव कौन सा इंशारों में से है जो रिवर पर जे से मल्टी रिवर परपस से मेल नहीं खाता है तो जो हमारा लाज के दिस्प्रेश्मेंट आफ पीपल है वो रिवर से मेल नहीं खाता है उसका कोई काम नहीं है प्रोजेक्ट में रिवर वैली प्रोजेक्ट में नेक्स्स देखते हैं friends, next है हमारा fourth question जो है maintenance of lake and pond is essential for इसका अंसर होगा increasing water table इसलिए water table की जैसे ही हम उसकी देख़ाल करने पलती है lake और pond की next देखते हैं which factor is more responsible for the quick formation of soil in Rajasthan इसने पुछा गया है कि जो कौन से factor है इन चारो में से जो responsible है soil, quick formation of soil in Rajasthan के लिए बहाँ पर इती जल्दी जल्दी rate कैसे आजाती है, मिट्टी कैसे आजाती है extreme difference in day and night temperature extreme difference in day and night temperature की वज़े से ये quick formation of soil होती है next देखते हैं fill in the blanks है next हमारा जो है earth surface is divided into dash and dash zone land and water zones next है हमारा to maintain economical balance dash of the land should be under forest 33% हमें अगर economical balance को पूरा बराबर लाना है तो हमें 33% soil land है उसको forest को देना होगा मतलब वहाँ पे जंगल उगाना होगा friends जैसे कि आप लोगों को अभी पता है कि covid चल रहा है इसमें हमें कित्ती जादा oxygen की कमी हो रही है इसकी बज़े से कित्ते सारे लोग भी मर रहे हैं friends cutting down of trees is known as deforestation and planting of trees is known as afforestation next देखते हैं next है हमारा the main source of fresh water is rainfall rainfall है वो हमारा main source है fresh water का क्योंकि जब बारिस होती है तो वो सबसे ज़्यादा main होता है लेकिन जब वो नीचे आता है धीरे धीरे level में आता है clouds के अर्थ के level में तो जो गारियों की factory की pollution है उसमें mix हो जाती है और वो भी impure हो जाता है next देखते है next है हमारा fifth question जो है earth is also known as dash planet due to the presence of water on it तो blue planet earth is also known as blue planet और आप यहां पर watery planet भी लिख सकते हैं क्योंकि यहां पर water present है इसलिए यह blue भी दिखता है और watery भी है दोनों में से कोई भी आप लिख सकते हैं चलते हैं next next जो है वो है हमारा write a technical term of an appropriate word for each of the following statements इसमें हमें एक word लिखना है इन सारे statements जो यहां दिये गया है उनके लिए सिर्फ एक word इस्तमाल करना है तो देखते हैं it is formed by decomposed part of plants and animals तो humus next the original rock form from which with the soil is formed parent rock जो the original rock from which the soil is formed is parent rock इसकी हिंदी हुई कि जो original rock है वो उसकी उसमें से जब soil बनता है तो टूट टूट के जब वो रोक टूट के soil बनता है तो जो original rock होता है उसको parent rock बोला जाता है और उससे ही soil बनता है it is formed as a result of long continuous weathering process of rocks तो soil soil जो होता है वो weathering rocks के weathering process से बनता है next देखते है next है हमारा project which serves various purpose at the same time तो river valley project friends यहां है और उसके बाद the next जो हमार last question आता है वो है the process in which the top layer of the soil is removed by the natural and human activities इसका answer हम सबको पता है soil erosion तो यह हो जाए था हमारा सबका answer friends यहां पर project होता जिसके बज़े से यहां पर जगा नहीं बची थी तो मैंने सिर्फ इत्ता ही लिखा था आप इसको पूरा लिख दीजिएगा friends यहां पर हो जाता है हमारा पूरा आज का solution complete अगर यह solution वीडियो आप लोगों को अच्छा लग हो तो please मेरे channel को subscribe कर दीजिए और इस वीडियो को like भी कर दीजिए thanks for watching and keep watching तिंख बड्र चक कर दो थभी तो